मैं इस समय कुल्सीपूर में खड़ा हूँ कुल्सीपूर की स्टेशन के पास वाले गेट पर जो देवी पाटन से सटा हुआ है इधर बाजू में देवी पाटन मंदिर है बहुत बड़ा धाम है और यहां हम आये थे अपने खास जरूवा से क्योंकि हम लोग तुल्सीपूर और बलरामपूर के बीचों बीच में पढ़ते हैं कभी तुल्सीपूर आ जाते हैं बाजार करने कभी बलरामपूर आ जाते हैं तो इसके लिए जो है हमने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो सेर किया जाए यहां पे पहले चोटी लाइन थी अभी बड़ी लाइन सब्सक्राइब हो गया है कि सारी फ्रेने एलक्रिक से घुजरती है कि अब अच्छी जगे हो गया बहुत अच्छा सिटी हो गया तुल्सी कुरमारा कि परीप परीप कि पांच से साथ किलो मीटर में चारों तरब फाहिदा हुआ है सिटी कि अच्छी कि सबसे बड़ी पहँचान यहां का देवी पातन मंदिर है जो मैं वहां तक अभी नहीं पहुंच पाया हूं लेकिन दूसरे दिन इंशाल्ला एक वीडियो शेयर करूंगा उस रोड पे जिरतिन जाना हुआ क्योंकि यहां से करीब दो किलो मीटर है और अब सूरज डूबने को है इसलिए हमें और भी काम देखना है तो दूसरे दिन वहां का वीडियो भी हम सेयर करेंगे यह हमारी भरपूर कोसिस होगी दोस्तो आप सब हमारे वीडियो पर आते हैं वीडियो को देखते हैं आपका बहुत शुक्रिया और हमारा फुल सपोर्ट आपके साथ रहेगा हमेशा सपोर्ट करता रहूँगा अब वीडियो को पूरा देखा करें हम जब एक दूसरे के चैनल पर जाते हैं तभी सपोर्ट मिलती है इसलिए चैनल पर बराबर आएं जाएं सब के वीडियो जब देखा जाता है तभी पूरा सपोर्ट मिलता है ओके कि यहां सुगर फैक्ट्री सबसे पुरानी है जो कि गन्ना पूरे छेतर का यहां पर आता है अब शायद फैक्ट्री बंद होने वाली है जो कि गन्ना लगवग अपक्तम होने को है दोस्तों वीडियो जादा बड़ा हम नहीं करेंगे और अब जाने का वक्त हो गया है इसलिए की सूरत डूर जाएगी तो आज शायद तराभी शुरू हो जाएगी इंशाल्ला क्योंकि कल चांग नहीं हुआ था अब आज तो देखने की जरूर भी नहीं है इंशाल्ला पह काम करने की तोफिक दे और हमें रोजा, नमाज, जकात, फित्रा जो हम पर वाजिब है जाईज है वो हमें हक निकालने की तोफिक दे असलाम वालेकुम और रह्मतुम्भाई ही और बरकात हो गया है इसलिए अब भाखेर अल्ला हाफिस फिर मिलेंगे इंशाल्ला दूसरे नई वीडियो के साथ